प्यारे बच्चों, आदाब। आज एक बार फिर मैं हाजिर हूँ आपकी खिदमत में सब्जेक्ट EVS लेकर class 5th lesson number 2। Topic है फ्रॉम टेस्टिंग टू digesting और सब टॉपिक है डिफरेंट टेस्ट्स। प्यारे बच्चों, before starting my today's topic I would like to ask you some questions. Question number 1, what you take when you feel cough? आप क्या लेते हो जब आपको खांसी महसूस होती है? Question number 2, what you do when a syrup has strong smell? आप क्या करते हो जब एक दवाई पीने वाली आपके हाथ में होती है और उसकी स्ट्रांग स्मेल होती है, तो उस वक्त आप क्या करते हो? Question number 3, how would you recognize the food without tasting? आप फूड को टेस्ट करने के बिना कैसे पहचानोगे? प्यारे बच्चों, ये कुछ क्वेश्चंस हैं आपके लिए। जी हाँ बच्चों, तो आज यहाँ पे हम सब टॉपिक टेस्ट के बारे में बात करेंगे। आपके सामने टेस्ट लिखा हुआ है और उसके आगे उसकी डेफिनेशन दी गई है। क्या है वो definition? The sensation of flavour perceived in the mouth and throat on contact with a substance. Taste क्या होता है प्यारे बच्चों? ये एक सेंसेशन है, ये एक एहसास है, ये पता चलना ऑफ फ्लेवर परसीव्ड, यानी एक स्पेशल टेस्ट, एक डिस्टिंक्ट टेस्ट जो हमारे माउथ में परसीव हो रहा होता है, रिसीव हो रहा होता है, माउथ में एक टेस्ट आ रहा होता है और गले तक, थ्रोट तक वो परसीव करता है जब हम किसी सब्सटेंस से कंटेक्ट करते हैं, जब किसी चीज को हम अपने मुंह में डालते हैं। यानी एक एहसास, एक ऐसा सेंसेशन, हमें उसका जायका आना, स्वाद लगना उस सब्सटेंस का जो हमारे माउथ के साथ जिसका कंटेक्ट होता है, उसको प्यारे बच्चों टेस्ट कहा जाता है। यहाँ पे बात की गई है डिफरेंट टेस्ट्स की। आप देख रहे हो हमारी जो मुंह के अंदर जुबान होती है जिसको टंग कहते हैं, उस टंग के ऊपर अलग-अलग टेस्ट रिसेप्टर्स होते हैं, उनकी अलग-अलग जगहें हैं, प्लेसेस हैं, वहां पे वो मौजूद होते हैं। यहाँ प्यारे बच्चों आप देख रहे हो जैसे एट द टिप साल्टी, उसके पीछे स्वीट, उसके पीछे उमामी और साइड पे सोर, और एट द एंड बेक टंग के लिखा हुआ है बिटर। तो ये अलग अलग टेस्ट रिसेप्टर्स की प्लेसेस बताई गई हैं। जब भी हम किसी सब्सटेंस को या फ़ूड को मुँह में डालते हैं तो ये रिसेप्टर्स उसके टेस्ट को रिसीव करते हैं और उसकी सेंसेशन हमारे ब्रेन तक पहुंचाते हैं और हमें उसके टेस्ट का पता चलता है। तो आप बच्चों, आपने देखा यहाँ पाँच किस्म के टेस्ट बताए गए हैं सॉल्टी, स्वीट, बिटर, सोर और उसके साथ एक और टेस्ट जो फिफ्थ है उमामी। उमामी वो टेस्ट होता है जो ऐसी फूड्स जो जिनको देर तक कुकिंग किया जाए या जिनको साल्ट लगा के प्रोसेस किया जाए या उनको थोड़ी देर रखा जाए तो ऐसी फूड्स में से एक अलग सा टेस्ट आता है, एक डिस्टिंक्ट टेस्ट आता है। इस टेस्ट को उमामी टेस्ट कहते हैं। ये एक जापानीज वर्ड से आया है। तो प्यारे बच्चों, आज यहाँ पे आपने सीखा टेस्ट क्या होता है और डिफरेंट टाइप्स ऑफ़ टेस्ट्स क्या होते हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन इससे पहले मैं आपको होम असाइनमेंट दे दूँ। प्यारे बच्चों, आप एक स्ट्रक्चर ड्रा करोगे जिसमें आपकी टंग के ऊपर अलग अलग टेस्ट रिसेप्टर्स बताए गए होंगे। तो प्यारे बच्चों, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।